इस सब्ज़ी के बनते ही घर में इतनी अच्छी खुशबू फैल जाती है कि लोग बिल्कुल डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ जाते हैं, खाना खाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, आवाज़ लगाना ही नहीं पड़ता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी होती है और ये सबको बहुत पसंद आती है। इसको हमने बिल्कुल बिना ओनियन एंड गार्लिक के बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, बट इतनी टेस्टी है कि आप इसको बनाए बिना रह ही नहीं सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग बनाना शुरू करते हैं मेथी मटर मलाई। जय जिनेंद्र, शाकाहार सदाबहार किचन में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर ले ली है मेथी लीव्स और मेथी लीव्स जो है उसको हमने अच्छे से पत्ते साफ़ करके उसके वॉश कर लिया है और अब हम इसको उबलते हुए पानी में डालेंगे। तो बॉईल करने का इसका एक रीज़न है कि इससे जो हमारी मेथी होती है इसका कलर एकदम ग्रीन बना रहता है और साथ में ही जो इसमें थोड़ा बहुत जो कड़वापन होता है वो भी निकल जाता है। तो ये हमने जो मेथी है उसको बॉईल अच्छे से कर लिया है। तो देखिए एकदम कितना सुंदर ग्रीन कलर की हमारे एकदम इसका कलर गया ही नहीं है, काफ़ी सुंदर कलर आया है। और इसको हम ड्रेन कर लेते हैं पानी को और जो बाकी बचा हुआ पानी है उसमें हम मटर डाल देंगे। तो ग्रीन पीस जो होते हैं वो भी इसमें पानी में हम उबाल लेंगे। तो हमने दोनों मेथी और मटर को उबालने के लिए सेम पानी का यूज़ किया है। अब ये जो मेथी है ये भी हम हाथों से थोड़ा सा दबाकर इसका पानी निकाल लेंगे और इसको हम बारीक कट कर लेंगे। और जो हमारे मटर हैं वो भी बॉईल हो चुके हैं। इसको बॉईल होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। पाँच मिनट के अंदर ही हमारे दोनों जो मेथी है और जो मटर है वो बॉईल हो चुके हैं। तो दोनों को ही हमको करने में टोटल दस मिनट का समय लगा है। और ये देखिए दोनों का कलर भी एकदम काफ़ी सुंदर है, ग्रीन एकदम। तो अब हम लगाते हैं तड़का। तो इसके लिए हमने ले लिया है घी और यहाँ पर हमने लिया है लौंग, काली मिर्च और दालचीनी को दरदरा पीस लिया है। अब हम डालेंगे थोड़े से जीरे। और लगता है मैं अपनी पसंदीदा चीज़ हींग डालना तो भूल ही गई हूँ, तो मैं पहले अब डालूँगी हींग। तो इसमें हम डालते हैं थोड़ी सी हींग। तो हींग डालिए, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है इससे। और अब हम डालेंगे इसमें जो हमने दरदरा मसाला कूट के रखा हुआ है वो हम इसमें डाल देते हैं। दरदरी कुटी दालचीनी। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ खास मसाले जैसे कि खसखस, काजू और मूंगफली या पीनट्स। इसको हमने रोस्ट करके और ग्राइंड करके रखा हुआ है। तो इस मसाले को मैं जनरली ग्राइंड करके रखी ही रहती हूँ और जो भी सब्जियाँ होती हैं बिना ऑनियन गार्लिक की उसमें इसको डालिए, काफ़ी अच्छा स्वाद आता है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो प्यूरी। तो तीन से चार टमाटर जो हैं वो हमने लिए थे और इसको पीस लिया है और उसी की प्यूरी हमने इसमें डाली है। तो इससे काफ़ी अच्छा कलर भी आता है, काफ़ी सुंदर दिखता भी है। अब हम कुछ ड्राई मसाले डालेंगे। तो धनिया पाउडर हमने यहाँ डाला है, थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे।
यहाँ हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, जिससे जो हमारी ग्रेवी है उसका कलर काफ़ी सुंदर आता है। और अब हम इसमें डालेंगे क्रीम। तो ये क्रीम जो है मैंने घर की ही जो दूध से निकाली हुई क्रीम होती है, वही इकट्ठी जो करते हैं फ्रेश क्रीम, वही हमने इसमें डाली है। और क्रीम डालकर हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो अमूल फ्रेश क्रीम आदि भी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। और क्रीम को अच्छी तरीके से डाल के हम इसको मिला लेंगे। और तुरंत मिलाने से जो क्रीम है वो फटती नहीं है। तो बहुत ही सुंदर हमारी जो ग्रेवी है उसका टेक्सचर काफ़ी अच्छा आ रहा है और बहुत ही टेस्टी जो इसकी ग्रेवी तैयार होती है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसको ऐसे ही चलाते जाएँगे। अब हम जो मटर हमने बॉईल करके रखे हैं तो देखिए अच्छे से बॉईल हमारे मटर हैं तो अब हम इसमें डाल देंगे। एकदम ग्रीन कलर है तो ऑरेंज ग्रेवी में एकदम ग्रीन मटर काफ़ी सुंदर दिख रहे हैं। और इसको हम दो मिनट के लिए ढककर पका लेते हैं, जिससे जो मटर है वो जो ग्रेवी है उसको अच्छे से सोक कर लेंगे। अभी हम इसमें जो हमने मेथी को बॉईल और कट करके रखा हुआ है उसको मिक्स कर देते हैं। तो देखिए इसका कलर कितना सुंदर आया है मेथी का। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी है लगभग तैयार है। और आप चाहें तो इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, पर यहाँ मैं थोड़ी सी इसमें क्रीम और ऐड करूँगी। तो हम यहाँ पर एक से दो चम्मच क्रीम यहाँ पर और ऐड करते हैं। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें ऊपर से तो डालें, नहीं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। मेथी के फ्लेवर को एनहेंस करने के लिए हम इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके और डालेंगे। इससे इसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारी सब्ज़ी है तैयार हो गई है। अब हम इसको सर्व करते हैं। तो सर्व करते समय हम इसमें ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी क्रीम। तो फ्रेंड्स, इसको आप लोग भी ज़रूर बनाएँ, इसकी खुशबू अपने घर में भी फैलाएँ और कैसी बनी इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दें। मेरे चैनल शाकाहार सदाबहार को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय जिनेंद्र।